हेलो स्टुरेंट्स आज हम लोग बात करेंगे एसोसी एटिविटी आफ ऑपरेटर्स की जैसा कि आपने पिछले लेक्चर में देखा था तो उसमें हमने ऑपरेटर्स की hierarchy of operation बताया था आपको आज हम लोग डिसकस करते हैं कि associativity of operator क्या होता है ठीक है देखिए टोड़े में डिसकस एबाउट अशमा सीशा फोसी इवटी अफ ऑपरेटर्स इसमें क्या होता है कि देखिए when an expression contains two operators of equal priority तो क्या होता है कि दो operator equal priority के हैं माली सपोस किज़े for example हमने कहा भी कोई expression हमने आपको दिया इसे x is part हमने आपको लिखा उसे 6 divided by 4 multiplied by 2 ठीक है अब इसमें क्या होगा कि देखिए यह जो division operator है और यह जो multiplication operator है आपको hierarchy of operation अभी आपको फिछले lecture में बताया है तो यह दोनों क्या हैं यह same priority पे हैं मतलब दोनों one priority पे हैं तो क्या होता है कि एक तरह से इन दोनों के बीच में tie हो जाता है tie का मतलब यह हुआ कि अब इसमें हमें operator की associativity देखनी होगी कि कौन सा पहले execute होगा तो इसमें कह सकते हैं कि all operators in C all operators in C have either left to right associativity और right to left associativity यानि जितने भी operator हैं C language के अंदर वो या तो left to right associativity रखते हैं ठीक या right to left associativity रखते हैं तो हमको उसी हिसाब से किसी भी expression को evaluate करना होगा अब मालीजे हमने example ली कि मालीजे हमने कोई expression लिया से x is equal to 3 by 2 multiplied by 5 अब इसमें क्या होगा कि यह multiplication और यह division और यह multiplication operator दोनों same hierarchy level पे हैं तो इसमें क्या होगा फिर tie होगा अन दोनों operators के बीच में तो this tie is settled using the associativity of division and multiplication operator तो यह जो tie होगा तो हम इसमें फिर associativity चेक करेंगे ठीक है division और multiplication operator के बीच में और उसी associativity के हिसाब से हम काम करेंगे तो इसमें क्या होगा तो जब आप associativity table में देखेंगे तो पहले division execute होगा उसके बाद multiplication execute होगा इसका मतलब क्या हुआ कि पहले आपका 3 by 2 मतलब 1.5 हो जाएगा into 5 तब यह multiply होके 7.5 आएगा तो इसी को बोलते हैं associativity of operators ठीक तो यह तो माली जी एक example हो गई suppose कि जो दूसरी example हम लेते हैं इसमें हमने क्या लिखा हमने लिखा कि x equal to assignment operator y और हमने इसको allot कर दिया 5 ऐसे अब इसमें क्या होगा कि इसमें यह जो दोनों operator यह भी assignment operator है तो here both assignment operators have the same priority जब operator same है तो priority भी same ही होगी तो so order of operation is decided by using associativity of assignment operator तो अब इसमें कौन सा पहले यह execute होगा कि पहले यह execute होगा यह decide होगा हम देखेंगे assignment operator यह assignment operator है मारा this is assignment assignment operator ठीक है इससे इसकी हम associativity देखेंगे कि क्या है associativity table दी हुई है c के साथ में तो उसमें हम देखेंगे कि इसकी associativity क्या है तो उसमें हम देखेंगे कि इसकी associativity आप table में देखेंगे तो आपको right to left मिलेगी right to left तो right to left मतलब इस direction में काम होगा, तो पहले ये execute होगा, यानि y में 5 आ जाएगा, और फिर y की value उसके बाद second step में x में जाएगी, तो पहले ये होगा, उसके बाद x में y की value आईगी, मतलब 5 होगा, तो इसी तरह से जब भी operators के बीच में tie होगा, किसी भी expression में, अगर same hierarchy level के operator आ जाएंगे, तो उसके expression को execute करने के लिए, उसकी value calculate करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उस operators की associativity को ध्यान में रखना होगा, अब इसमें मान लीजे कि एक example हम लोग और ले लेते हैं, suppose कीजे, हमने लिखा कि से, मान लीजे एक example और लिया, हमने लिखा कि से z equal to a into b, और plus c divided by d, ठीक है, अब इसमें क्या होगा, कि इसमें आप देख रहे हैं, तीन operator हैं, कि यह multiplication है, addition है, और division है, तो addition का तो खर-level अलग होगा है, तो इसमें इसमें मल्टिपेकेशन और division, यह सेम यह दोनों क्या है, यह सेम priority के operator है, यह दोनों जो operator वो same priority के है, ठीक है, तो इसमें क्या होगा, ऑर same priority के भी है, और same associativity के भी है, मतलब इनकी associativity आप चेक करेंगे, table में तो left to right आती है ठीक है तो अब इसमें क्या होगा कि as far as compiler is concerned compiler is free to perform multiplication or division operation as per its convenience since no matter which is performed earlier the result will be would be the same तो compiler जो है वो चुकि यह दोनों same hierarchy पे हैं तो compiler free है इन दोनों में से किसी को भी पहले execute करने के लिए और जिसमें भी उसको convenience लगे क्योंकि दोनों ही case में result जो है वो same ही आना है तो यह different type के हमने example दिया आपको associativity of operators के अब इसमें क्या होता है कि जितने भी operator available है all the operators available in C all the operators available in C ठीक है उसकी जो associativity है वो एक table की form में already provided ऐसी language के साथ में तो आपको जो भी hierarchy seven लिजे या precedence जिसको बोलते है तो precedence of operator precedence of operator मतलब कौन सा operator पहले execute होगा और कौन सा बाद में execute होगा ठीक और दूसरी चीच क्या है कि उसकी associativity ठीक है यह already एक table की form में C language के साथ provided है तो और यह already defined है इस तू थिंग precedence of operation या operators और associativity of operators ठीक यह दोनों already predefined है C language के अंदर predefined and you can say pre-determined उसको कोई भी user या कोई भी programmer अपने हिसाब से change नहीं कर सकता है वो जो defined है उसको programming उसी हिसाब से करनी होगी और जो instruction का execution है या arithmetic expression का जो evaluation है वो उसी हिसाब से evaluate करके उस arithmetic expression की आपको value calculate करके देगा ठीक है अब जैसे मानलीजी कुछ example आपको दे देते हैं कि किस तरह C expression में हम लिखते हैं तो suppose कि मानलीजी हमने यहाँ पर कहा कि say this is algebraic expression मतलब यह तो हम simple अपनी algebraic form में लिख देते हैं और उसको जब हम C की form में लिखेंगे ठीक है तो C की form यानि हम इसको लिखते हैं C expression C language जब हम लिखेंगे तो suppose कि जब पहला है मानलीजी हमारा है say A into B minus C into B अगर यह है तो इसको C language जब हम लिखेंगे तो इसको हम लिखेंगे A यह multiplication का sign minus C और D ठीक है second expression ऐसे ले लिजे सपोस की जी यह दिया हुआ है M plus N into A plus B तो जब इसको C में आप लिखेंगे तो यहां पर जो into है वो by default नहीं ले लेगा तो आपको mention करना पड़ेगा M plus N फिर multiplication sign और फिर आप लिखेंगे A plus B इस तरह इसी तरह माल लिजे कोई quadratic equation है से हमने का 3x square plus 2x plus 5 इस तरह की equation है तो इसको जब आप C में लिखेंगे तो आप चुकी square का कोई exponential का बता है न कोई function कोई keyword नहीं exponential की रिए तो आपको लिखना पड़ेगा 3 into x into x plus 2 into x plus 5 इस तरह आप लिखेंगे अपने प्रोग्राम C प्रोग्राम के अंदर और माल लिजे एक division का भी example लेते हैं suppose कि आपको दिया हुआ है a plus b plus c और divided by ऐसे लिखा है d plus e इसको जब आप c में लिखेंगे तो आप क्या कीजे a plus b plus c यह तो ठीक है यहाँ division operator लगाईए और फिर इसको ब्रैकेट में ले लिजे d plus e main यही सब चीजे याद रखने की है और अगर error आती है उसे घवडाने ही जूरत नहीं आप देखिए किस line में error है हमने क्या गलती की है माल लिजे हमने एक example और लिया से equation दिए है 2 by divided by d plus 1 minus x upon 3 z plus y z plus y यह expression दिए हुई है algebra में इसको हमें सी प्रोग्राम में लिखना है सी लेंग्वेज में तो हम क्या करेंगे पहले to be y लीजिए तो हमने लिखा 2 into b into y ऐसे लिखा हमने यह किया फिर divide कर दीजे फिर लिखिए d plus 1 ऐसे और फिर minus यहां पर क्या आ जाएगा यहां पर केवाल एक्स है उपर और divided by 3 into z plus y आपको पूरा पांसर सही नहीं आएगा तो यह सब यह जो दोनों चीज़े आपको बताई है एक तो हिरार्किया या हिरार्किया ओपरेशन कह लीजे और दूसरा एसोसीएटिविटी इसका ध्यान दखीएगा प्रोगाम बनाते टाइम इसी हिरार्किया को ही ऑपरेटर प्रिसिदेंस भी बोलते हैं कि कौन सा ऑपरेटर पहले कौन सा बाद में ठीक है और एसोसीटिविटी लेट तो राइट है या राइट तो लेट है जो भी जिन भी ऑपरेटर के बीच मे हो रहा है उनकी एसोसेटिविटी क्या है उस इस आप से उसकी कल्कुलेशन होगी वाई होग कि आपको कोई क्लियर हो गया होगा कोई डाउट कूद इंप्यूजन है तो कमेंड लाइन करें मुझे और अगर वीडियो पांडेट पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्स्राइब कीजिए नोटिस्केशन बेल को आउन कर दीजिए और वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर कीजिए ताकि वीडियो की त्रीज बढ़ सकें थैंक यू